हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल निहारिका वर्ल्ड व्लॉग्स में स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए एक नया वीडियो लेकर आई हूँ scented candles के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे और कितने तरह के इसको क्यों यूज़ किया जाता है इसके बारे में जानेंगे और इसमें हर एक candle में कितने फ्रेगरेंसेस को सुगंधित सुगंध को यूज़ किया जाता है ये भी हम जानेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इसमें हम डिफरेंट candles आप इस फ़ोटो में आप देख रहे हैं कितने प्रकार के candles हैं। ये है पिंक सैंड candle, कुछ कपकेक candle भी है, जैसे कि हम कपकेक खाते हैं उस स्मेल से भी candles होते हैं। और और भी different different coconut beach candle है और और भी डिफरेंट टाइप के candles होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट फ्रेगरेंसेस हमको मिलते हैं। जैसे कि इस सेंट्स को, scented candles को लगाने से घर का माहौल अच्छा होता है, आपको आपको stress से दूर करता है, इसीलिए हम इस scented candles को यूज़ करते हैं। पहला आपका candle है एप्पल स्पाइस candle. हम इसको जानेंगे कि पहला आपका candle है एप्पल स्पाइस candle. हम इसको जानेंगे कि पहला आपका candle है एप्पल स्पाइस candle. हम इसको जानेंगे कि पहला आपका इस वीडियो में आप देख रहे हैं जैसे कि apple spice candle, blue citron candle, jungle rain candle, ocean wild flower candle आदि। इस इस वीडियो में आप देख रहे हैं चेरी ब्लॉसम candle और और भी अन्य candles हैं जैसे island nectar candle, coastal sunset candles, strawberry flavour candle आदि। इस वीडियो में आप देख रहे हैं चेरी ब्लॉसम candle और और भी अन्य candles हैं जैसे island nectar candle, coastal sunset candles, strawberry flavour candle आदि।
इस वीडियो में आप देख रहे हैं चेरी ब्लॉसम candle और और भी अन्य candles हैं, जैसे island nectar candle, coastal sunset candles, strawberry flavour candle आदि। इस वीडियो में आप देख रहे हैं चेरी ब्लॉसम candle और और भी अन्य candles हैं, जैसे आइलैंड नेक्टर candle. सबसे पहले हम ये इसके बारे में जानेंगे, इसको क्यों यूज़ किया जाता है और इसमें क्या-क्या फ्रेगरेंसेस इसको बनाने में यूज़ करते हैं, ये भी हम जानेंगे। एप्पल स्पाइस candle के यूजेस क्यों यूज़ किया जाता है? ये माहौल बनाता है, अच्छा माहौल, एटमॉस्फेयर बनाता है। मौसम के अकॉर्डिंग हम इसको जला सकते हैं। जैसे बाहर मौसम हो रहा है उसके अकॉर्डिंग भी हम इसको सजा सकते हैं। aromatherapy की एक थेरेपी की तरह यूज़ किया जाता है। stress को दूर करता है। जैसे कि कोई बैड स्मेल है और हम इसको जलाएंगे वो हट जाएगा बैड स्मेल। किसी को गिफ्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं। और विशेष अवसरों पर जैसे कि बर्थडेज हों, पार्टीज़ हों घर में, या किसी का जैसे कोई बेबी शावर हो, अगर हम इसको लगाएंगे तो माहौल अच्छा बन जाएगा। खुद की देखभाल के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। इसमें क्या-क्या फ्रेगरेंसेस यूज़ होते हैं इस तो चलिए देखते हैं। जैसे कि सेब, यानी इसमें ये इसमें इस candle में सबसे इम्पोर्टेंट है एप्पल।
ये एप्पल के मिश्रण से ये candle बनता है। एप्पल, दालचीनी, जायफल, लौंग, ये अपने इंडियन मसाले, खड़े मसालों के साथ इसको बनाया जाता है। और वेनिला इसमें एसेंस यानी वेनिला डालेंगे तो इसमें थोड़ा सा स्वीटनेस भी का भी आएगा स्मेल। तो इसीलिए हम इस candle को यूज़ करते हैं और फ्रेगरेंसेस भी बहुत अच्छे लगते हैं। आपका माहौल बदलता है घर का इसको लगाने से और भी यूज़ करते हैं। और जैसे एक और अनदर candle ये है जंगल रेन candle. ये हम इसलिए यूज़ करते हैं कि ये इसका जंगल यानी आप नाम से ही जानते हैं जंगल, यानी जंगल का माहौल क्रिएट करता है ये। रेन यानी जंगल में जब बारिश होती है वैसा एटमॉस्फेयर आता है इसको जलाने से। और और ये क्यों यूज़ किया जाता है, इसके क्या-क्या उपयोग हैं? ये ताज़ा माहौल बनाता है, फ्रेश फील फ्रेश फीलिंग आती है इसको जलाने से। मनोदशा में वृद्धि करता है, गंध उन्मूलन, सजावटी उच्चारण यानी इसको डेकोरेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है, विशेष अवसरों यानी किसी भी अवसर पर स्पेशल ओकेजन पर यूज़ किया जाता है। आपका और इसमें क्या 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 फ्रेगरेंसेस यूज़ किए जाते हैं? हरे नोट, पेट्रीचोर, वुडी अंडरटोन, जलीय नोटस, पुष्प उच्चारण, साइट्रस या हर्बल नोट्स यानी हर्बल का यूज़ किया जाता है, हर्बल चीज़ें, कस्तूरी या एम्बर, इनका भी इस स्मेल को लाने के लिए जंगल रेन candle का स्मेल आने के लिए इन सब फ्रेगरेंसेस को मिला के ये इन सब में मिश्रण से जंगल रेन candle बनता है। अ, आपका नेक्स्ट candle है pink pink sand candle. Pink sand candle.
Pink sand candle. तो पिंक सैंड candle इसलिए इसको क्यों यूज़ करते हैं ये भी हम जानेंगे। डिफरेंट माहौल यूज़ करता है, जैसे कि सजावट यानी डेकोरेशन के लिए यूज़ किया जाता है, aromatherapy के लिए, जैसे आपका थेरेपी जैसा फीलिंग आती है, ये एक रोमांटिक माहौल बनाता है, ध्यान और योग्य, इन सब का ये यू, इसके लिए यूज़ किया जाता है इस candle को। इसमें rose, jasmine, lavender, vanilla, sandalwood, cherry blossom, peony, coconut, citrus का यूज़ किया हुआ है। इन फ्रेगरेंसेस को मिला के ये candle बनता है। तो आपका नेक्स्ट का नेक्स्ट candle है आइलैंड नेक्टर candle. का नेक्स्ट candle है आइलैंड नेक्टर candle. का नेक्स्ट candle है आइलैंड नेक्टर candle. का नेक्स्ट candle है। ये आइलैंड नेक्टर candle क्यों यूज़ किया जाता है ये हम इसमें जानेंगे। उष्णकटिबंधीय वातावरण का निर्माण करता है, आराम और तनाव से राहत देता है, मूड को बढ़ाता है, गर्मियों के घर गर्मियों को घर के अंदर लाना, यानी जैसे बाहर माहौल गर्मी का है तो ये घर के अंदर भी वैसा एटमॉस्फेयर लाता है। संभाव के लिए माहौल तैयार करता है, जैसे कि कोई गैदरिंग है इसके लिए ऐसा माहौल भी बनाता है ये। ताज़ा रहने की जगह यानी फ्रेश प्लेस का भी इसको आ, ये इसको यूज़ किया जाता है फ्रेश प्लेस के लिए भी, फ्रेश प्लेस बनाने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। तोहफ़ा देना यानी किसी को गिफ्ट करने के लिए भी हम इसको यूज़ करते हैं।
इसमें क्या क्या सुगंध है? जैसे कि गरम फल, पुष्प उच्चारण, साइट्रस जेट्स, नारियल की मलाई, वेनिला मिठास, विदेशी मसाले, यानी विदेश के मसालों का इसमें मिश्रण होता है। और नारियल की मलाई, जैसे नारियल का जो ऊपर का होता है मलाई, उसका यूज़ किया जाता है। पुष्प यानी फ्लावर्स का यूज़ करते हैं। गरम फल, जैसे जो कि गरम, गर्मी देते हैं ऐसे फल्स, फलों का यूज़ किया जाता है। आपका नेक्स्ट candle है। अब ये नेक्स्ट candle है कोस्टल सनसेट candle. ये अब ये नेक्स्ट candle है कोस्टल सनसेट candle. ये अब ये नेक्स्ट candle है कोस्टल सनसेट candle. ये अब ये नेक्स्ट candle है कोस्टल अच्छा सा इसको क्यों उपयोग किया जाता है, कैसा एटमॉस्फेयर बनाता है, ये सब इसमें हम जानेंगे। तो कोस्टल सनसेट candle के क्यों उपयोग में है, क्यों इसका उपयोग किया जाता है, ये भी हम जानेंगे। एक तटीय माहौल बनाता है, आराम और तनाव से राहत देता है यह candle. आउटडोर को घर में, घर के अंदर ला, लाना, यानी जैसे आउटडोर, जैसे बाहर जैसे माहौल है, ऐसा एटमॉस्फेयर घर में भी ये फील कराता है। ताज़ा रहने की जगह यानी फ्रेश प्लेस का फील कराता है, मूड बढ़ा बढ़ा, बढ़ाना, अच्छा मूड बनाता है। सभा के लिए दृश्य निर्धारित करना, तोहफ़ा देना, यानी हम इसको किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं, इसीलिए यूज़ किया जाता है इसको। तो इस, इसमें जैसे कोस्टल सनसेट candle में क्या-क्या इसमें यूज़ करते हैं, जैसे कि समुद्री हवा, यानी समुद्र के किनारे जैसे हवाएँ चलती हैं समुद्र में, ऐसा फील भी कराता है ये। इसका भी मिश्रण इसमें है, समुद्री नोट्स का मिश्रण है। धूप से गर्म रेत, यानी बिल्कुल जब धूप निकलती है तो रेत गर्म हो जाती है, ऐसा घर में एटमॉस्फेयर भी फील कराता है। तटीय पुष्प, यानी जो तट के किनारे जो फ्लावर्स होते हैं, इनको, इनका मिक्सचर है इसमें, इस सनसेट, कोस्टल सनसेट candle में। गरम जंगल, कमोनी कस्तूरी, इन सब का, इन सब का मिश्रण बना के ये कोस्टल सनसेट candle बनाते हैं इसको। ये सारी खुशबुएँ होती हैं, इनका मिक्सचर होता है। तो आपका नेक्स्ट क्या है? चेरी ब्लॉसम candle. तो इसमें आप क्या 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 यूज़ करते हैं, इसको क्यों है चेरी ब्लॉसम candle. तो इसमें आप क्या क्या हम जानेंगे कि चेरी ब्लॉसम candle हम क्यों यूज़ करते हैं। चेरी ब्लॉसम candle में एटमॉस्फेयर, बेटर एटमॉस्फेयर का उपयोग होता है, अच्छा माहौल बनाता है ये। डेकोरेशन यानी डेकोरेशन की तरह भी हम इसको यूज़ करते हैं, डेकोरेशन पीस की तरह। गिफ्ट गिविंग यानी किसी को भी गिफ्ट देने के लिए यूज़ किया जाता है। होम स्पा एक्सपीरियंस यानी अगर हम कहीं भी जैसे स्पा कराते हैं तो ऐसा एटमॉस्फेयर भी आ, का माहौल बनाता है ये। मेडिटेशन एंड योगा, बिल्कुल मेडिटेशन का फील कराता है ये। अगर हम इसको जलाएंगे तो ऐसी फीलिंग्स आती हैं। स्पेशल इवेंट्स का फील कराता है अगर हम इसको जलाएंगे तो। इसमें हम ये इसमें क्या फ्रेगरेंसेस मिला के ये चेरी ब्लॉसम बनता है, ये इसमें पॉइंट्स में है। पहला है फ्लोरल फ्लोरल स्वीटनेस, यानी इसमें स्वीट स्मेल आपको स्मेल करने को मिलेगा। फ्रेशनेस, फ्रेशनेस, पाउडरी, सब्टिलिटी, ऐसी फीलिंग आती है, ऐसी इसमें फ्रेगरेंसेस का यूज़ किया है। आपका नेक्स्ट आपका नेक्स्ट candle है सकुरा ब्लॉसम फेस्टिवल candle. ये candle जापानीज कल्चर की याद दिलाता है और ये बहुत फेमस है। ये फ्लावर्स स्प्रिंग सीज़न में ये फ्लावर्स आते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं ये फ्लावर्स। इनका मिश्रण इन फ्लावर्स को यूज़ यूज़ करके बनाया जाता है इस candle को। तो तो इसके क्या क्या यूजेस हैं, हम ये जानेंगे। Sakura blossom festival candle uses for use celebrating spring यानी अभी हम स्प्रिंग सीज़न एंटर कर रहे हैं स्प्रिंग सीज़न स्टार्ट हो रहा है तो ऐसी फीलिंग आती है सेलिब्रेशन का फील कराता है ये। Creating a tranquil atmosphere setting the mood for gathering यानी हम जैसे कि गैदरिंग्स होते हैं, ऐसी फीलिंग आती है इसको जलाने से। Honouring Japanese culture Japanese culture का या, ये याद दिलाता है। गिफ्टेड गिविंग यानी किसी को भी हम गिफ्ट करने के लिए इस, इसको यूज़ करते हैं। Decor decor for decorating for special occasion यानी जैसे कि कोई घर में स्पेशल ओकेशन है बर्थडेज वगैरह या कुछ भी फेस्टिवल है कुछ भी सेलिब्रेट कर रहे हैं अगर हम इसको जलाएँगे तो एटमॉस्फेयर चेंज हो जाएगा या किसी गेस्ट को बुलाया है तब हम इसको जलाएँगे तो उनको भी बहुत अच्छा फील होगा। इसीलिए भी हम इन scented candles को यूज़ करते हैं। और इसमें क्या और इसमें क्या क्या फ्रेगरेंसेस यूज़ किए हैं कि इन सब के जिन किन किन फ्रेगरेंसेस से, सुगंध से ये candle बनता है, ये भी हम इसमें जानेंगे। Cherry blossom, floral elegance, subtle sweetness, freshness and lightness, air and ethereal इन सब इन सब चीज़ों से ये candle के इस, इस candle को जलाने से ये ये फ्रेगरेंसेस हम स्मेल करने को हमें मिलेगा। इनके अलावा अन्य अन्य candles के भी फ्लेवर्स हैं जैसे कि कोकोनट बीच है हैप्पी मदर्स डे candle है। ये अगर जब मदर्स डे आता है तब हम ये जलाएँगे तो मदर्स को सरप्राइज़ फील होगा अच्छा फील करने को मिलेगा उन्हें, बहुत अच्छा फीलिंग आएगी उनको। ये है पियर candle. पियर candle जैसे पियर फ्रूट है, ऐसा इस घर में माहौल फ्रेशनेस माहौल आता है। पियर pure atmosphere अगर इसको जलाते हैं। ये कुछ डिज़ाइन candles भी हैं डिफरेंट डिफरेंट designs candle हैं। ये है ocean wild flower candle. Ocean के अंदर कुछ फ्लावर्स होते हैं, उनका मिश्रण, उनके मिश्रण से ये candle बनता है ओशन फ्लावर candle. तो फ्रेंड्स, कैसा लगा video? Please please like, share, subscribe my channel and comment. Thank you.